लोग भगवान के साथ भी जुगाड़ तुगाड़ करते हैं, भगवान को समझ नहीं पाते भगवान कौन है। आज भी, और सही बात है, भगवान की सबने अपनी अपनी व्याख्या की है। आज कोई गणेश जी की बात करे, कोई हनुमान जी की, कोई दुर्गा जी की, बात भगवान की की जा रही है, ढंग अलग हो सकते हैं, लेकिन आप समझो तो सही भगवान कौन है। अच्छा देखिए, हम बैठे इंदौर में, अब अगर आप ध्यान से सुने और किसी ऐसे व्यक्ति से बात करें जो झाबुआ से आ रहा है और उससे पूछे झाबुआ वाले से इंदौर कहाँ है, तो झाबुआ वाला कहेगा कि पूरब में, क्योंकि वो तो झाबुआ से आ रहा है तो उसके लिए इंदौर कहाँ है, बोले पूरब। अब आप देखना कि यदि कोई होशंगाबाद से आ रहा हो तो आप उससे पूछना इंदौर कहाँ है, तो वो कहेगा पश्चिम में, क्योंकि उसके डायरेक्शन से पश्चिम में। कोई खरगोन से आ रहा हो तो आप उससे पूछना इंदौर कहाँ है, तो वो बोलेगा नॉर्थ में, उत्तर में। जो आदमी उज्जैन से आ रहा हो आप उससे पूछना कि कहाँ है इंदौर, तो वो कहेगा कि साउथ में, दक्षिण में। अब आप इंदौर से पूछना कि तुम कहाँ, बोले अपन तो जहां है वहीं है। ये उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम तो जो चला आ रहा है उसके रास्ते से। तो भगवान कहता है मैं तो वहीं हूं जाऊं, मैं भगवान ही हूं, तुम घुस रहे हो अलग रास्ते से। कोई को संपत्ति चाहिए, कोई को पद चाहिए, कोई को प्रतिष्ठा चाहिए, कोई को संतान चाहिए, कोई को ज्ञान चाहिए, कोई को दूसरे की पराजय, तो आपने रास्ते निकाले। भगवान तो कहता है तुम जमाने की राह से आए वरना सीधा रास्ता था दिल का। भगवान कहते हैं पता नहीं कहां कहां से आते हो, अरे सीधे आओ, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं। लेकिन हम लोग नहीं करते। अब इतना नापने से कोई मतलब नहीं। अच्छा भगवान कहाँ तक है? लोग बोलते हैं इधर भगवान उधर भगवान, इसमें न वो भगवान के मामले में समझना हो तो न वो यहां तक है न वो वहां तक है। असर उसका वहां तक है जिसकी नजर जहां तक है। आपकी नजर जहां तक चली जाएगी, आप जिस ढंग से देखेंगे उस ढंग से भगवान आपको मिलेगा, मिलेगा। हनुमान जी सोचने लगे मेरा राजा ये क्या कर रहा है। तो हनुमान जी ने विचार किया कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो मेरा राजा ऐसा ना हो कि भगवान मिलने के बाद भी चूक जाए, और ठीक बात भी है। तो विचार करने लगे और उसी समय राम जी ने सुग्रीव से कहा, सुग्रीव कोई बात नहीं, पर जो राम जी ने कहा वो सुनना आप। सुनी विराग संजुत कपि बानी, बोले बिहसी राम धनु पानी। सुनी विराग संजुत कपि पानी। अब सुग्रीव की वैराग युक्त वाणी को सुन के बोले बिहसी, राम हंसे। देखो भगवान हमारी मूर्खताओं पे हंसता है। हंसे राम, इसमें लिखा है राम हंसे कि देखो कितनी कितने इसने डायमेंशन बदल दिए सुग्रीव ने थोड़ी थोड़ी देर में बात करते समय। सीधी सी बात एक लाइन में कह सकता था, आप दया करें, मैंने भी कह दिया था मैं तेरे रक्षा कर रहा हूं, लेकिन क्यों मुझे इतना घुमाते हो। इसलिए मैं आपसे कहता हूं, जब कभी भगवान के सामने बैठे कम बोले, और यदि मौन की भाषा बोलें तो तो भगवान बहुत जल्दी सुनता है। शोर में आयोजन होता है, शोर में भगवान नहीं होता। जब आप हल्ला करते हैं भगवान के नाम पे तो उस समय भगवान भी थोड़ी देर के लिए बोलता है, तुम हल्ला कर लो, फिर जब खामोश हो गए तब मिलूंगा। हल्ले में भगवान नहीं मिलता, शोर में भगवान नहीं मिलता, भगवान शून्य में मिलता है, भगवान संक्षेप में मिलता है, भगवान बहुत लंबी लंबी बातों में नहीं मिलता। भगवान तो अपने छोटे भाई लक्ष्मण ने एक बार भगवान से सवाल पूछा, वनवास के समय की बात है, अरण्य कांड का प्रसंग है। लक्ष्मण ने भगवान से लगातार तीन चार सवाल पूछे तो भगवान ने उत्तर देने के पहले लक्ष्मण से एक बात बोली, आप भी सुनिए, भगवान की पसंद समझ में आएगी। थोरे मह सब कहूं बुझाई। लक्ष्मण तुमने पूछा है तो सुनो, थोरे मह सब कहो बुझाई, थोरे हूं मह, मैं तुम्हें थोड़े में बोलूंगा, संक्षेप में। तुमने बात लंबी पूछी पर मैं संक्षेप में बोलूंगा। सुनहु तात मति मन चित लाई, अपना मन, अपना चित्त और अपनी मति मतलब बुद्धि लगा के सुनना मुझको। देखो भगवान ये कहता है, भगवान कहता है एक तो मैं बहुत थोड़े में बात करूंगा, तुम भी थोड़े में करो। दूसरी बात, जब मैं बोल रहा हूं तो तुम कैसे सुनना, तो उन्होंने कहा मति, चित्त और मन तीनों को लगाना। मति मतलब बुद्धि, उसको एकाग्र करो, मन को शून्य करो और चित्त को शुद्ध करो। तीन काम करो तब भगवान की आवाज सुनाई देती है।